हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, जेएसएससी के द्वारा जो नई वैकेंसी आउट की गई है ना, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। 17 फरवरी तक ही आपको जो है समय दिया गया है और ये 25 नहीं 24 है, इसे जो है गलती से टाइपो हो गया है, सॉरी फॉर दैट। अब देखिए, सैलरी आपको 35,400, ये मिनिमम सैलरी है और मैक्सिमम सैलरी लाख से भी अधिक जाएगी। तो कुल जमा बात है कि 40 से पचास हज़ार रुपये सैलरी आपको पर मंथ दिया जाएगा। 308 पोस्ट है, ये वैकेंसी थोड़ी कम है बट सब्जेक्ट वाइज है। जैसे कुछ पदों के लिए सिर्फ कॉमर्स वाले और मैथ वाले अप्लाई कर सकते हैं, कुछ पद के लिए अलग अलग सब्जेक्ट का क्राइटेरिया लगा हुआ है, तो भीड़ आपके लिए जो है थोड़ा बहुत जो है छट जाएगा, तो इसके भी ध्यान में रखना है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। बाय द वे, कोई भी आपका अगर डाउट रहता हो, सपोज कर लो, तो आप क्या करोगे, नीचे कमेंट सेक्शन में डाउट को जो है लिखोगे। लेकिन डाउट लिखने से पहले ना एक बार वीडियो पूरी देख लेना, मुझे पूरा यकीन है कि 90% डाउट आपके खत्म हो जाएंगे पूरे वीडियो के खत्म होने तक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हो? जैसे कि मैं ये वीडियो देवघर से बना रहा हूं, तो आप इस वीडियो को धनबाद से, बोकारो से, कहां से देख रहे हो नीचे कमेंट करके जरूर लिखें। रांची से भी देख सकते हो, जामताड़ा, गोड्डा, जहां से भी देख रहे हो प्लीज नीचे कमेंट करके वो जरूर लिखें, ताकि मुझे भी पता चल सके कि हमारी ऑडियंस, हमारी फैमिली कहां तक पहुंची हुई है। तो देखिए, ये न्यू नोटिफिकेशन है, यहां से आप देखो अठारह बटा दो हज़ार तेईस के लिए रिक्रूटमेंट आई हुई है और इसका नाम क्या है, झारखंड तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक यानी कि ग्रेजुएट के लिए ये जो रिक्रूटमेंट आई हुई है। नियमित वैकेंसी, परमानेंट वैकेंसी है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल वगैरह नहीं है। इसका कोड नेम क्या है, J T G L C C E 2023। इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको सीधे जो है कुछ चीज़ों को लेकर चलूंगा। देखिए क्या क्या बातें बताई गई है, यहाँ से देख लो। एग्जाम का फी 100 रुपया, परीक्षा शुल्क में छूट जो झारखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति वगैरह है उनके लिए 50 रुपया, बाकी सबके लिए 100 रुपये रहेगा। क्लियर हो गई यहाँ तक बातें, तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं हम लोग। अब देखो जो वैकेंसी आई है अलग अलग पोस्ट की, वो मैं आपको जो है साझा कर देता हूँ। सहायक अनुसंधान पदाधिकारी एवं समकक्ष के लिए देखिए जनरल वाले के लिए यहाँ पे जो सीटें रहने वाली है 4, अनुसूचित जनजाति के लिए जो है 2, अनुसूचित जाति के लिए 1, एक जो है अत्यंत पिछड़ा वर्ग 1 और दूसरे वाले के लिए कोई पोस्ट नहीं है, और ईडब्ल्यूएस के लिए भी कोई पोस्ट नहीं। टोटल 8 वैकेंसी है इसके लिए, ठीक है। और नाम याद रखना, अभी जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी मैं आपको बताऊंगा। पौधा संरक्षण निरीक्षक, निरीक्षक और समकक्ष, यहां से जनरल के लिए 11 पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए 7, अनुसूचित जाति के लिए 3, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुभाग 1 के लिए 2 और अनुभाग 2 के लिए 1 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2, टोटल 26 वैकेंसी यहां से आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं और यहां से देख लो ये कौन सा वैकेंसी है, अनुमंडल उद्यान पदाधिकारी एवं समकक्ष, जनरल के लिए 6 वैकेंसी है, अनुसूचित जनजाति के लिए 4, एक जो है अनुसूचित जाति के लिए, अनुभाग एक के लिए एक, अनुभाग दो के लिए भी एक है और ईडब्ल्यूएस के लिए एक, टोटल चौदह वैकेंसी है। आगे बढ़ते हैं अगले पोस्ट के लिए, सांख्यिकी सहायक एवं समकक्ष, ये मैथ और कॉमर्स वाले बच्चे जो है इसको फिल कर पाएंगे। बाय the way आपका सब्जेक्ट क्या था ग्रेजुएशन में, आप लिख देना जी बगल में, आई मीन बगल में मैथ्स है आपका तो मैथ्स लिख देना। अब बोलोगे कि सारे सब्जेक्ट के आई मीन पीछे वाले, पीछे वाले जो पोस्ट है उसके बारे में नहीं बताया, इसके बारे में क्यों बताया, क्योंकि मेरा मैथ्स का सब्जेक्ट है तो थोड़ा बहुत भेदभाव मैं किया है, सॉरी माफी चाहूंगा, लेकिन आगे अभी सब सब्जेक्ट के बारे में आपको क्लियरली डिटेल्स में बताऊंगा, ठीक है। यहाँ से देख लेते हैं, जनरल वाले के लिए बारह पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए सात, तीन जो है अनुसूचित जाति के लिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए दो और अत्यंत पिछड़ा वर्ग दो के लिए दो और ईडब्ल्यूएस के लिए दो, टोटल अट्ठाईस वैकेंसी है। आगे बढ़ते हैं, प्रखंड कृषि पदाधिकारी के लिए जो है टोटल जो अनरिजर्व पोस्ट है वो 124 पोस्ट है। अनुसूचित जनजाति के लिए इक्यासी, दो पद जो है आदिम जनजाति के लिए जो है सम्मिलित है। अनुसूचित जाति के लिए इकतीस, तेईस जो है यहाँ पे आपको दिख जाएगा अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए तेईस है यहाँ पे, अठारह जो है अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए अठारह और आर्थिक रूप से जो कमजोर है उसके लिए थर्टी वन वैकेंसी यहाँ पे आई हुई है। और अब यहाँ से देखो निरीक्षक विधिक माप विज्ञान के लिए बारह वैकेंसी यहाँ से देखने को मिलेगा, अनुसूचित जाति के लिए सात, दो वैकेंसी अनुसूचित जाति के लिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए तीन और अनुभाग दो के लिए दो और ईडब्ल्यूएस के लिए दो, अट्ठाईस वैकेंसी आपको यहाँ से दिख जाएगा। ये छठे नंबर की वैकेंसी थी। सातवें नंबर के साथ चलते हैं तो भूतात्विक विश्लेषक के लिए जो है टोटल तीस वैकेंसी है। जन आई मीन जो कैटेगरी वगैरह वो आप यहाँ से देख सकते हो। सहायता अधीक्षक समकक्ष के लिए टोटल छियासी वैकेंसी है, पर्यवेक्षक के लिए चार वैकेंसी है। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से देख लीजिए, ये देखो यहाँ से इन्होंने बता दिया है किसके लिए क्या सब्जेक्ट चाहिए। तो यहाँ से देखो, यहाँ पे अगर आप देखोगे सहायता अनुसंधान पदाधिकारी एवं समकक्ष किसी से भी लिए जो एग्रीकल्चर से जिन्होंने जो करा है ये तीनों पोस्ट के लिए, वो तीनों पोस्ट के लिए जो है एग्रीकल्चर से ग्रेजुएशन होना जरूरी है। अब देखो उद्यान वाले के लिए उद्यान से ग्रेजुएशन होना जरूरी है, तो ये चार पोस्ट जो है अगर आपका एग्रीकल्चर वाला है तो ही आप इसे भर पाओगे। आगे देख लो, सांख्यिकी सहायक एवं समकक्ष के लिए देखिए गणित या फिर इकोनॉमिक्स में जिन्होंने जो किया है ग्रेजुएशन वही अप्लाई कर सकते हैं। निरीक्षक विधिक मापक विज्ञान के लिए देखिए यहाँ से भौतिकी वगैरह से जिन्होंने करा है वो यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। आगे देखिए केमिस्ट्री वाले के लिए भी रिक्रूटमेंट है, भूतात्विक विश्लेषण के लिए जो है केमिस्ट्री में जिन्होंने ग्रेजुएशन करा है वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देखो सहायक अधीक्षक और समकक्ष के लिए जो है चार वर्ष का जो बीसीए सेरिकल्चर वगैरह से जिन्होंने ग्रेजुएशन करा है वो यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और जो पर्यवेक्षक और समकक्ष है इसके लिए किसी भी ग्रेजुएशन में जो है हस्त शिल्प में जो डिग्री लिया है जिन्होंने ग्रेजुएशन का वही अप्लाई कर पाएंगे। क्लियर हो गई बात। आवेदन करने के लिए जो, जो तिथि है वो भी मैं आपके साथ साझा कर दूंगा। उम्र की जो है गणना वगैरह यहाँ पे दे दी गई है। न्यूनतम उम्र 21 साल रखी गई है और मैक्सिमम की अगर मैं बात करूं तो पैंतीस, पैंतीस तक आप इसे अप्लाई कर पाओगे। और इसी तरह से देखिए अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची एक और दो पुरुष के लिए सैंतीस साल, महिलाओं के लिए अड़तीस साल, चालीस साल अनुसूचित जाति एस सी एस टी के लिए जो है चालीस साल एज रखी गई है। दस साल जो है जो फिजिकली हैंडीकैप या फिजिकली चैलेंज पीपल है उनके लिए दस साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अब आगे देखिए जिनको लिखने वगैरह में दिक्कत है उनको श्रुतिलेख यानी कि स्क्राइबर मिलेगा, ये बात आप याद रखना, ठीक है। अब देख लेते हैं आरक्षण। आरक्षण का दावा का जो है लाभ जो है तभी मिल पाएगा जब आप यहाँ के झारखंड के निवासी हो तभी, ठीक है। यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस के लिए आपको जो है झारखंड का निवासी होना जरूरी है, अदरवाइज आप जनरल में काउंट होगे, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, कुछ और चीज़ों को हम लोग देख लेंगे ताकि आपका कोई भी डाउट ना रह जाए। ऑनलाइन करने के लिए जो डेट है वो मैं आपके साथ जो है साझा कर देता हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ये देखो, आवेदन करने के लिए जो रजिस्ट्रेशन है और जो सूचना है वो सोलह एक से जो है दिनांक पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस तक ये रहने वाला है, ठीक है। परीक्षा शुल्क का जो भुगतान है वो सत्रह दो तक आप कर पाओगे। फोटो और हस्ताक्षर अपलोड करने का जो समय है वो उन्नीस तक है, यानी कि उन्नीस तक आप अप्लाई कर पाओगे। देखिए यहाँ चौबीस चौबीस घंटे के बाद चीज़ें चलती है, तो प्लीज़ आप जाकर कर ही लेना। इक्कीस से लेकर बाईस तक जो है आप जो है किसी भी तरह की त्रुटि हो गई है, गलती हो गई तो उसे आप ठीक कर पाओगे। क्लियर हो गई बातें। अब देखिए परीक्षा का स्वरूप क्या होगा। परीक्षा का स्वरूप और इसके लिए ना अलग से अगर एक वीडियो आपको चाहिए कि इसके सिलेबस पे एक अलग से वीडियो, देखिए एक्चुअली अभी इन्होंने सब्जेक्ट वाला सिलेबस नहीं जारी किया है, तो जैसे सेरिकल्चर या एग्रीकल्चर के लिए अलग से, आई मीन मैथ्स के लिए जो है अलग से ही सिलेबस देंगे, तो अगर आपको वो सिलेबस देखना है तो नीचे सिलेबस लिखकर कॉमेंट कर देना। देखिए कोई प्रश्न अगर आप सही करते हो तो तीन नंबर मिलेगा, कोई अगर नेगेटिव करते हो तो एक नंबर आपका जो है कटौती कर दी जाएगी, यानी कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहेगी। नॉर्मलाइजेशन के लिए जो है कोई बात कही गई है क्या, देख लेते हैं। अब आगे देखिए तीन पत्र होगा यहाँ पे। पेपर वन जो होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, जिसमें हिंदी और इंग्लिश पचास पचास नंबर, सॉरी यहाँ पे साठ साठ नंबर इन्होंने कर दिया है। दो घंटे में आपको जो है एक सौ बीस क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। याद रखिएगा थर्टी परसेंट अगर स्कोर आप नहीं कर पाते हो तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। पेपर टू की बात करें, हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, हो, खड़िया, खोट्ठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया, संस्कृत में से कोई एक सब्जेक्ट आप रख सकते हो। सौ नंबर का ये पेपर होगा। और याद रखिएगा इसमें देखिए चिन्हित जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा में तीस अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, इसमें भी तीस अंक जो है लाना अनिवार्य है और ये मेरिट में भी जुड़ेगा। आगे देखिए पत्र तीन की बात करते हैं। यहाँ से देखो तकनीकी विषय, इसका सिलेबस अभी तक नहीं दिया गया है, इसका सिलेबस अलग से जारी होगा, तो इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनेगी। सौ नंबर आपका जो कंसर्निंग सब्जेक्ट है, मैथ वाले के लिए मैथ, अर्थशास्त्र वाले के लिए अर्थशास्त्र, और जिनका एग्रीकल्चर है यानी कि कृषि विज्ञान है उनके लिए अलग से ये सौ नंबर रहेगा। और सामान्य अध्ययन बीस नंबर का, बीस नंबर गणित का रहेगा जो कि क्लास टेंथ तक के लेवल का होगा। सामान्य विज्ञान जो है दस नंबर का रहेगा। क्लियर हो गई बात है। अब देख लो यहाँ पे पेपर वन का जो सिलेबस है, हिंदी में तीस नंबर जो है अनुच्छेद से पूछा जाएगा, तीस नंबर ग्रामर से पूछा जाएगा। अंग्रेजी में भी वही है, पैसेज से तीस नंबर, तीस नंबर व्याकरण से पूछा जाएगा। क्लियर हो गई। क्षेत्रीय भाषा टू का जो पेपर है वो मैं अलग से जो है आपके लिए साझा कर दूंगा। सामान्य अध्ययन में देखिए क्या क्या आपसे पूछा जाएगा, इसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे, डोंट वरी। ये चीज़ों को अभी हम लोग रहने देते हैं, मैंने आपको जो बताई थी बातें वो यहाँ तक बता दी है। अब देखो परसेंटेज लाना कितना जरूरी है वो देख लो। परीक्षा में जो है कम अंक पाने वाले अभ्यर्थियों को मेधा सूची में शामिल नहीं किया जाएगा। अगर आप जनरल से हो फोर्टी परसेंट एटलीस्ट लाना होगा। अनुसूचित जाति, जनजाति और महिला के लिए बत्तीस प्रतिशत, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची एक के लिए चौंतीस प्रतिशत, पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो के लिए छत्तीस दशमलव पाँच और आदिम जनजाति के लिए तीस प्रतिशत। अगर इससे कम लाते हो आप स्कोर तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो ये सारी बातें थी। अब नहीं लगता है कि कुछ छुटा हुआ है। और इसका सिलेबस जो है, पेपर वन का सिलेबस, पेपर टू का सिलेबस, पेपर थ्री का सिलेबस जो है मैं आपके साथ साझा करूंगा सब्जेक्ट वाइज, don't worry. नीचे कमेंट करके एक बार फिर से जो है आप जय हिंद जरूर लिख लेना, ताकि मुझे पता चल सके कि वीडियो जो है किन लोगों ने यहाँ तक देख ली है। तो नीचे कमेंट करके एक बार जय हिंद जरूर लिख लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.